नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल ग्रीन ट्रेडर में एक बार फिर से। और थर्ड ऑफ जनवरी 2022, तो यानी 2022 की पहली चाय की चर्चा। तो दो दिन की छुट्टी के बाद मार्केट खुलते हुए 3 जनवरी है आज। काफ़ी लोगों को परेशानी थी कि भाई एफ आई पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, एफ आई पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। असली खेला जो है वो 3 जनवरी से स्टार्ट होगा। तो खेला आज से स्टार्ट होगा कि नहीं होगा वो तो पता नहीं भाई, टाइम ही बताएगा। तो वर्ल्ड मार्केट की बात करें तो यूएस फ्यूचर तेज है और यहाँ पे आप देखेंगे निक्केई भी तेज है। बाकी इतनी कोई तेज़ी और मंदी नहीं है जिससे हम कुछ इंडिकेशन ले लें। हाँ, अपना ज़रूर 20-25 पॉइंट ये स्टॉक अपना जो फ्यूचर है वो नीचे की तरफ दिख रहा है और एस जी एक्स NIFTY भी सत्रह चार सौ दस की तरफ है। तो फ्लैट टाइप ही खुलता हुआ दिख रहा है। तो इसमें आप एक चीज़ ही नोट करिए दोस्तों, सिंपल सी बात मैं आपको बताता हूँ को प्ले कैसे करना है, ठीक है। दिमाग में कुछ मत रखिएगा, एकदम से मत कूदिएगा। आपको अगर नीचे की तरफ 280 टूटता हुआ दिखता है, ठीक है, नीचे की तरफ 280, 280 टूटता हुआ दिखता है तो आपको करना है सेल, ठीक है। और ऊपर 400 को होल्ड कर लेता है, 400 को ना होल्ड करे, उसके ऊपर ना निकले, बाय नहीं करना। 400 को होल्ड करे, उसके ऊपर निकले, बाय करिए। आपके टारगेट है 430, 465, 500 और 540। ये आपके ऊपर के टारगेट है और मुझे लगता है ऊपर की तरफ ही जाना चाहिए मार्केट, क्योंकि फ्राइडे को बहुत अच्छी खासी बाइंग हुई थी, ब्रॉडर मार्केट में बाइंग हुई थी। लगभग पंद्रह हज़ार के, पंद्रह सौ के करीब स्टॉक्स तेज़ी में थे भैया, तो बहुत प्रेशर के साथ बाइंग हुई थी। तो ये रहेगा। और BANKNIFTY में अगर thirty five five hundred and fifty इस लेवल को होल्ड करता है तो आपको पैंतीस हज़ार आठ सौ, आठ सौ अस्सी, नौ सौ ये लेवल ज़रूर देखने को मिलना चाहिए। इसके पास आप कर लीजिएगा प्रॉफिट बुक। फिर देखना है आपको छत्तीस हज़ार को होल्ड करेगा कि नहीं, टाप के क्रॉस करके थर्टी सिक्स थाउजेंड को होल्ड करेगा कि नहीं। अगर उसको भी होल्ड कर लेता है तो thirty six two hundred, thirty six four hundred, five hundred ये वाले जोन आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे BANKNIFTY में। अगर छत्तीस हज़ार को होल्ड कर लेता है, वहाँ से 200-300 पॉइंट की तेज़ी और ऊपर की तरफ आपको देखने को मिल सकती है। बट वो बाइंग आपको थर्टी फाइव फाइव फिफ्टी का लेवल होल्ड करने पे ही करनी है, उससे पहले बिल्कुल नहीं करनी। तो ये दोस्तों दिमाग में रखिएगा, जो मैंने बताया उसी को समझ के बाइंग और सेल का बटन दबाइएगा। अदरवाइज़ ये लेवल नहीं आते हैं तो बाई सेल का कोई मतलब नहीं है। और देखते हैं एफ आई पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो क्या कर रहे हैं। नैस्डैक अच्छा खासा तेज़ी में है, जो टेक पॉइंट है, शायद एसेंचर वगैरह के रिजल्ट बहुत ज़बरदस्त आए हैं, तो ये कुछ तेज़ी रहेगी। और शायद अपना आईटी भी अभी एक लास्ट रैली करने के मूड में है, और लास्ट रैली करने के बाद मैं कम से कम दस दस पंद्रह पंद्रह परसेंट करेक्शन तो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, जो मैंने चार्ट देखे हैं टीसीएस के, इन्फोसिस के, उसके। ठीक है, तो NIFTY BANKNIFTY का हो गया दोस्तों, नज़र बना के रखिएगा, जो बताया है मैंने उसको देखिएगा। चलिए, thank you very much.